Hi everyone, कैसे हैं आप सभी। I hope आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, अपने अपने घरों में मस्त होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं शेयर करने वाली हूँ बहुत ही yummy, tasty, super soft, super delicious laddu की रेसिपी। तो हम बिल्कुल आसान तरीके से बनाएंगे सिर्फ 15 मिनट में। आपने इमेजिन भी नहीं किया होगा कि इस तरह से आप laddu बना सकते हैं, वो भी 15 मिनट में और घर पे ही रखी हुई कुछ चीज़ों से। तो बिल्कुल कम टाइम में इतने टेस्टी laddu बनकर तैयार हो जाए तो क्या बात है। तो इस टेस्टी सी मिठाई को बनाने के लिए हमें कुछ ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है और सिर्फ 10 या 15 मिनट में ये laddu बनकर तैयार हो जाएंगे और बहुत ही टेस्टी लगेंगे। अगर आपने इस तरह से एक बार बना लिया फ्रेंड्स तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेंगे आपको और बार बार इसे ही बनाना पसंद करेंगे। तो एक laddu मैं आपको तोड़कर दिखा रही हूँ। ये देखिए, बिल्कुल खाने में, दिखने में बिल्कुल बहुत ही अच्छा टेक्सचर है और खाने में तो बहुत ही ज़्यादा यम्मी लगेंगे। तो फ्रेंड्स, इस टेस्टी सी मिठाई को बनाना शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले फ्रेंड्स, ये जो घर में रखे हुए नॉर्मल से टोस्ट होते हैं ना, जिसे हम चाय के साथ खाते हैं या दूध के साथ खाते हैं, ये बहुत ही अच्छे लगते हैं खाने में और इसे हम डिप करके खाते हैं चाय में या दूध में बहुत ही। तो ये टोस्ट मैंने लिए हैं और मिक्सर में मैंने इसे पीस लिया है। तो जितनी भी आपको क्वांटिटी में बनाना है तो आप ये टोस्ट ले सकते हैं। तो इसे मैंने अच्छी तरह से बारीक सा पीस लिया है। तो पीसने के बाद फ्रेंड्स, इसे आगे मैं बताऊंगी आपको क्या क्या करना है। तो सबसे पहले फ्रेंड्स, एक पैन लेंगे। तो पैन में एक चम्मच घी डाल लेंगे। तो इसके लिए फ्रेंड्स ज़्यादा घी की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी और खाने में बहुत ही यम्मी लगेगा और हेल्थ के लिए भी अच्छा है, क्योंकि ज़्यादा घी का हमें कभी कभी खाने का मन नहीं करता। इसको डाल देंगे, जो हमने टोस्ट पीस कर रखे थे वो डाल देंगे। तो फिर हम इसमें ऐड करेंगे कोकोनट पाउडर। तो ये मेरा कद्दूकस किया हुआ घर पर नारियल का कद्दूकस करके मैंने रख रखा था मिक्सर में पीस के, वो डाल दिया है मैंने 3-4 चम्मच। और ये मैंने लिया है मिल्क पाउडर, 3-4 चम्मच डाल दिया है। तो इस क्वांटिटी को आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं, इससे इसमें कोई भी फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो ये दोनों मैंने डाल दिए हैं बराबर क्वांटिटी में। और थोड़ी सी मैंने डाल दी है इलायची, इलायची दाना डाला है, आप इलायची पीस कर भी डाल सकते हैं। अब इसे थोड़ा सा मिक्स सा कर देंगे और इसे अच्छी तरह से 2-3 मिनट भून लेंगे। तो ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं है, टोस्ट ऑलरेडी सिके हुए ही होते हैं। और इसे मिक्स कर देंगे और थोड़ा सा 2 मिनट भून लेंगे। भूनने के बाद इसमें ऐड करेंगे ये जो फ्रेंड्स, ये मैंने लिया है दूध। तो ये दूध फ्रेंड्स मैंने रूम टेम्परेचर वाला लिया है, तो गर्म लें चाहे ठंडा लें, इससे फ़र्क नहीं पड़ता है। तो थोड़ा सा दूध डाल दिया है मैंने, मलाई भी इसमें मिक्स थी, तो मलाई वाला दूध आप ले सकते हैं, फुल क्रीम दूध भी ले सकते हैं। तो दूध हमें एक बार में ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा सा दूध ही डालना है। तो ये मैंने ली है चीनी, तो चीनी आप टेस्ट अकॉर्डिंग ले सकते हैं। मैंने 50-60 ग्राम के लगभग चीनी डाली है, तो आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आपको मीठा ज़्यादा पसंद है तो आप चीनी ज़्यादा डाल लीजिए। तो दूध फ्रेंड्स हमें ज़्यादा नहीं डालना है। और फ्रेंड्स इसे मिक्स करते रहेंगे और गैस की फ्लेम को लो रखेंगे। गैस की फ्लेम को हाई करने की ज़रूरत नहीं है, लो फ्लेम में भी इसे बना सकते हैं। और ये थोड़ा सा दूध और डाल दिया है मैंने। तो फ्रेंड्स दूध इसमें आप जितनी जैसे ज़रूरत होती है थोड़ा थोड़ा दूध ही डालते रहें, एक बार में ज़्यादा दूध नहीं डालना है।
तो ये और जो कोकोनट पाउडर है, मिल्क पाउडर है, उससे टेस्ट भी अच्छा आएगा। तो थोड़ा सा दूध और डाल दिया है मैंने। तो थोड़ा थोड़ा दूध डालकर इसे अच्छी तरह से चला देंगे। तो फ्रेंड्स, इसमें मैंने 1 चम्मच घी और डाल रही हूँ मैं, आप ज़्यादा नहीं डालना है, 2-3 चम्मच ही घी लगेगा इसमें। तो इस
बहुत ही झटपट से टेस्टी सा मीठा बनकर रेडी हो जाएगा और खाने में बहुत ही अच्छा लगेगा। तो इसे थोड़ा सा चला देंगे और इसे थोड़ा सा मिक्स करते रहेंगे।
अब ये बिल्कुल तैयार है laddu बनाने के लिए।
और
तो इसे ठंडा करके एक बाउल में निकाल लेंगे।
फ्रेंड्स, अब ये रेडी है। अब मैं इसमें थोड़ा सा ड्राई फ्रूट डाल रही हूँ, इसे ठंडा कर लेंगे और ड्राई फ्रूट मिक्स कर लेंगे। ड्राई फ्रूट आप अपनी पसंद के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। तो अब ये देखिए, मैं बाइंड करके दिखा रही हूँ, ये बाइंड हो रहा है। तो अब ये बिल्कुल परफेक्ट है। इस मिक्सचर से अब छोटी छोटी बॉल्स बना लेंगे। तो आप को जैसी अच्छी लगती है उस साइज़ में आप बॉल बना सकते हैं, laddu बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये देखिए, अब मैं एक बॉल रेडी करके आपको दिखा रही हूँ। बॉल अब रेडी है। तो इस तरह से सभी बॉल्स बना लेंगे। तो ये देखिए, इसी तरह से सभी बॉल्स बना लेंगे। तो फ्रेंड्स, अब मैंने सभी laddu बना लिए हैं। अभी इन्हें कोकोनट पाउडर से, डेसिकेटेड कोकोनट पाउडर से इसे कोट कर लेंगे। तो इसे ये दिखने में अच्छे लगेंगे और खाने में यमी लगेंगे। तो फ्रेंड्स, अब इसे मैं अभी को कोट कर दूंगी। तो अब रेडी है टेस्टी से laddu. तो फ्रेंड्स, कभी आपने सोचा भी नहीं होगा क्या इस तरह से laddu बन सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, laddu हमने रेडी कर लिए हैं और ये दिखने में बहुत ही अच्छे लग रहे हैं और दिखने से ज़्यादा ये खाने में और भी ज़्यादा अच्छे लगेंगे।
तो कई बार फ्रेंड्स ऐसा होता है ना, टोस्ट के टुकड़े बच जाते हैं और टोस्ट हम लाते हैं चाय के साथ खाने के लिए, और जो बचे हुए टुकड़ों से आप बहुत ही टेस्टी laddu बना सकते हैं, वो भी 10 या 15 मिनट में। ज़्यादा टाइम ही नहीं लगता इन laddu को बनाने में और बहुत ही स्वादिष्ट laddu बनकर तैयार हो जाएंगे। फ्रेंड्स, ये रेसिपी ट्राई करिएगा।
कैसी लगी आज की रेसिपी? अगर रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब। चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करना।
I hope आज की रेसिपी आपको बहुत ही अच्छी लगी होगी। आज की रेसिपी में बस इतना ही, फिर मिलेंगे एक और इंटरेस्टिंग रेसिपी के साथ।
Bye, take care, thanks for watching.